दोस्तों नमस्कार, K.P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम सीडीपी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का 30 क्वेश्चन का एक सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं, नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है। फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षार्थी की अधिक आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में। सेकंड है विद्यार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए यह औचित्य स्थापित करने में। थर्ड है विद्यार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप में संबोधित करने में। थर्ड है विद्यार्थी की सामाजिक स्तर को पहचानने में। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बच्चे के विकास के सिद्धांत को शिक्षक को क्यों समझना चाहिए। तो जैसे कि अभी बात करते हैं बच्चे के सिद्धांत को समझने के लिए, विकास को समझने के लिए बच्चे शिक्षक को शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावित प्रभावी रूप में संबोधित करने में, क्योंकि अगर टीचर यहां पर बच्चे के विकास के बारे में समझ जाता है कि बच्चा किस प्रकार से सीख जाता है, सीख रहा है या सीख सकता है, तो वहां पर उसी प्रकार की शिक्षण विधियों का कक्षा में निर्माण करके बच्चे को अच्छे तरह से सिखाया जा सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर ही करेक्ट होगा हमारा थर्ड, शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप में संबोधित करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हुए साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन फर्स्ट ऑप्शन है सही हो सकता है। सेकंड है लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। थर्ड है बुद्धि के भिन्न पक्षों को के लिए सही है। फोर्थ है ये सभी सही हैं। तो जैसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है पुरुष है, जो पुरुष होते हैं वो स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, ऐसा नहीं है। पुरुष व स्त्री समान बुद्धिमान होते हैं अगर उन्हें समान प्रकार का एनवायरनमेंट मिले या माहौल क्रिएटेड हो। तो जैसे कि यह जो सिद्धांत या कथन है ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित कर रहा है, इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इरफान खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए अलग-अलग कर देता है, आप क्या करेंगे? फर्स्ट ऑप्शन है उस पर हमेशा नजर रखेंगे। सेकंड है उसके जिज्ञासी स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचारित करेंगे। थर्ड है उसे समझाएंगे कि खिलौनों को तोड़ना नहीं चाहिए। फोर्थ है इरफान को खिलौनों की कभी भी नहीं खेलने देंगे। तो जैसे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि इरफान है जो कि खिलौनों को तोड़ देता है और उसके पुर्जों को क्या कर देता है, वो अलग अलग कर देता है, उसके पार्टों को अलग अलग कर देता है, जिससे कि आप क्या करेंगे? क्वेश्चन बोला जा रहा है कि आप क्या करेंगे ऐसी कंडीशन पर। तो जैसे कि इरफान है, वो क्या है, एक जिज्ञासु लड़का है, खिलौनों को तोड़कर देख रहा है कि उसमें किस प्रकार की प्रक्रिया होती है। तो हम क्या करेंगे, उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचालित करने का काम करेंगे। तो आंसर is correct हुआ यहां पे हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। क्रिस्टीना अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है। यह की ओर संकेत करता है। फर्स्ट ऑप्शन है सीखने के लिए आकलन, सेकंड है आकलन के लिए सीखना, थर्ड है आकलन का सीखना, फोर्थ है सीखने सीखने के आकलन। तो जैसे कि यहाँ पे एक शिक्षिका है, वो अपने विद्यार्थियों को क्षेत्र भ्रमण पर ले आ रही है और क्षेत्र भ्रमण पर लौटने के बाद या वापस आने के बाद ये वो क्या है उस पर चर्चा करती है। तो ये किसकी ओर संकेत करता है? ऐसा क्षेत्र भ्रमण पर चर्चा करने से, घर वापस आने से या क्षेत्र भ्रमण पर चर्चा करने से इस ओर संकेत करता है कि छात्रों ने क्षेत्र भ्रमण के दौरान क्या सीखा, क्या क्या जाना, इससे छात्रों के सीखने का आकलन भी हो सकेगा। तो यहाँ पे बात की जा रही है सीखने का आकलन, तो आंसर is correct होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सीखने के लिए आकलन करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा। यहाँ पे टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्येक विद्यार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ है कि फर्स्ट ऑप्शन है विद्यार्थियों में ना तो कोई समान विशेषता होती है और ना ही उसके या उनके लक्ष्य समान होते हैं। सेकंड है सभी विद्यार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है। थर्ड है एक विषम रूपी कक्षा में विद्यार्थी शिक्षार्थियों की क्षमता को विकसित करना असंभव है। फोर्थ है कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यता, रुचियों और प्रतिभाओं के या प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि प्रत्येक विद्यार्थी अपने आप में विशिष्ट होता है, इसका अर्थ क्या है? जैसे कि हम बात करते हैं कि कोई भी दो विद्यार्थी होते हैं जो कि अपनी योग्यताओं और रुचियों में या प्रतिभा में एक समान नहीं होते, तो आंसर is correct हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है। फर्स्ट ऑप्शन है विषय वस्तु आधारित प्रश्न, सेकंड है मुक्त उत्तर वाले प्रश्न, थर्ड है एक अत्यंत सुशासन या अनुशासित कक्षा, फोर्थ है प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष शिक्षण एवं प्रत्यक्ष प्रश्न।
तो जैसे कि यहाँ क्वेश्चन बोला जा रहा है कि सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है या क्रिएटिविटी के बारे में पूछा जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं कि यदि हम चाहते हैं कि एक छात्र में सृजनात्मक उत्तर दे तो उनके कौशलों का विकास करने के लिए हमें मुक्त अंत वाले प्रश्न रखने होंगे और उनके जवाब जानने होंगे या उन ऐसा उसके लिए उसे करने के लिए प्रेरित करना होगा। तो इस प्रकार से हम बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, मुक्त अंतर उत्तर देने वाले प्रश्न होते हैं। आंसर करेक्ट हो गया इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्यार्थियों को के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है समूह कार्यों में दूसरे शिक्षार्थियों के साथ क्रिया सक्रिय रूप से अंतःक्रिया करने। सेकंड है अधिक से अधिक पाठ्य सहगामी क्रियाओं में हिस्सा लेने। थर्ड है शिक्षक जो पूछते हैं या पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर याद करने। फोर्थ है कक्षा के अंदर और बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछने। तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि शिक्षार्थियों को के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, तो यहाँ पे शिक्षार्थियों किसके लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। थोड़ा क्वेश्चन को घुमाया करके पूछा गया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखो यहाँ पर हमारे तीनों पॉजिटिव में है, क्योंकि अगर यहाँ पे फर्स्ट का अकॉर्डिंग देखते हैं यहाँ पे सक्रिय करने की बात करें तो ये पॉजिटिव में, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। अगर हम पाठ्य सहगामी क्रिया की बात करेंगे तो ये भी हिस्सा लेंगे तो ये भी हमारा पॉजिटिव आंसर होगा। और अधिक से अधिक कक्षा बाहर से अगर यहाँ पे बात की जा रही है कि ये नहीं कक्षा के बाहर क्वेश्चन पूछे, यहाँ पे बात की जा रही है पाठ्यचर्या को कक्षा से जोड़ने की, बाहर से और घर मतलब उसके इन्वायरमेंट से कनेक्ट करने की बात की जा रही है, तो ये भी हमारा पॉजिटिव आंसर है। तो आंसर जो पूछा पूछा गया नेगेटिव में, तो किसके लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों को याद करने की बात, क्योंकि हमें बच्चों को रटन प्रणाली नहीं अपनाने की आवश्यकता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है मौखिक प्रश्न, थर्ड है सत्र परीक्षा, फोर्थ है प्रश्नोत्तरी और खेल, सॉरी थर्ड है ये, फोर्थ है दत्तकार। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कौन सा है जो कि रचनात्मक आकलन के लिए उपकरण उचित नहीं है, क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा रहा है। तो यहाँ पे रचनात्मक उपकरण की बात करें तो यहाँ पे सत्र परीक्षा कोई रचनात्मक उपकरण नहीं है, तो आंसर is correct हो जाएगा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को देखा जाना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में। सेकंड है विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक योग्यता की चुनौतियों के रूप में। थर्ड है शिक्षार्थियों के लिए विद्यालय जीवन को एक जटिल अनुभव के रूप में बनाने के एक कारक के रूप में। फोर्थ है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में बाधा के रूप में। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय समाज को बहुभाषिक विशेषता को देखा जाना चाहिए, तो जैसे कि क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि विद्यालय जीवन को समृद्ध संसाधन बनाने के रूप में होना चाहिए, तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट, विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है संगन अभ्यास कार्य, सेकंड है सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना, थर्ड है विद्यार्थियों शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के विषय में बताना, फोर्थ है समुचित उपचारात्मक कार्य। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि विद्यार्थियों को सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उसके लिए निदान के लिए क्या करना चाहिए, तो निदान के बारे में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, समुचित उपचारात्मक कार्य करेंगे, क्योंकि निदान से हमें समस्या के बारे में पता चल जाएगा, फिर उस उपचार से क्या उस रिक्तियों को हम पूरा कर सकते हैं। तो आंसर is correct हो जाएगा हमारे यहाँ पे फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ साथ में। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है। फर्स्ट ऑप्शन है किशोर अवस्था के दौरान, सेकंड है पूर्व अवस्था के दौरान, थर्ड है प्रौढ़ अवस्था के दौरान, फोर्थ है व्यक्ति के पूरे जीवन में। तो यहां पे जैसे क्वेश्चन बोला जा रहा है, अगर जैसे हम क्वेश्चन की बात करते हैं, सबसे अधिक जो गहन और जटिल समाजीकरण प्रक्रिया पूछी जा रही है, ये समाजीकरण जो होता है वो किस में होता है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं किशोरावस्था के दौरान गहन और जटिल समाजीकरण प्रक्रिया होती है, तो आंसर is correct होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट। इसमें थोड़ी सी बात और करेंगे, क्योंकि किशोरावस्था जो होती है हमारी तूफान की अवस्था होती है या कठिन अवस्था होती है, इसमें क्या है हम बहुत जल्दी अपने समाज में संयम नहीं बरत पाते हैं। ये स्टे हॉल ने इसमें विशेष अध्ययन किया है। थोड़ा सा नहीं यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज दे दिए, आंसर तो हमारा फर्स्ट ही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस करना जिससे आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, आनुवंशिकता को सामाजिक संरचना माना जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है गौड़, सेकंड है गत्यात्मक, थर्ड है स्तर, फोर्थ है प्राथमिक। तो यहाँ पे आनुवंशिकता को सामाजिक संरचना माना जाता है, इस प्रकार से क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किस प्रकार से माना जा सकता है या माना जाता है। आनुवंशिकता को स्तर सामाजिक संरचना माना जाता है क्योंकि इसलिए यह मनुष्य में पीढ़ी दर पीढ़ी परिकृत रूप में हो आगे की ओर बढ़ती है। आंसर is correct हो गया हमारा इसके अकॉर्डिंग थर्ड स्तर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्याजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से लगभग दो वर्ष के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। फर्स्ट ऑप्शन है निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा, सेकंड है अमूर्त तरीके से चिंतन द्वारा, थर्ड है भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग द्वारा, फोर्थ है इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्याजे के अनुसार जो विकास है जो पहली अवस्था में वो जन्म से लेकर दो वर्ष में किसके द्वारा बेहतर तरीके से सीख सकता है या सीख पाता है, तो ये प्याजे के अकॉर्डिंग पूछा गया। तो जैसे यहाँ पे बात करते हैं प्याजे जी की अकॉर्डिंग प्याजे जी ने कुछ अवस्थाएं दी हैं, उन अवस्था की बात करेंगे तो जो कि जन्म से पहली अवस्था होती है, जन्म से जो बच्चा सीखता है वो हमारी इंद्रिय गामक अवस्था होती है या गतिक गामक अवस्था भी बोलते हैं। इससे क्या है, बच्चा डायरेक्ट वस्तुओं को पकड़ता है और उसे मुंह से लगाकर उसे देखता है। आपने देखा भी होगा कि कुछ बच्चे जो होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, वो वस्तुओं दो उन्हें या कोई भी चीज दो तो बच्चा क्या तुरंत मुंह में लेगा। वो क्या होता है, इंद्रिय गामक अवस्था होती है, बच्चा क्या तुरंत देख चेक करके देखता है कि ये की क्या चीज है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर इसका करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे इंद्रिय गा, गामक अवस्था, ये इंद्रियों का प्रयोग द्वारा क्या वो अपने मुंह से चेक करके देख रहा है। फोर्थ आंसर हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है? फर्स्ट ऑप्शन है नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए शिक्षार्थियों को पढ़ाना। सेकंड है समानता और अंतर देखने और सुदृढ़ता स्थापित करने के लिए शिक्षार्थियों या विद्यार्थियों की सहायता करना। थर्ड है विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और प्रतिक्रिया को याद करने के योग्य बनाना। फोर्थ है परिघटना या अवधारणा को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थियों को कहना। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा रहा है कि कौन सा समझ के शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है। तो जो नहीं, हमें क्वेश्चन समझना होगा, उसके अकॉर्डिंग आंसर देना होगा, क्योंकि CTET में इस प्रकार से बहुत होता है कि क्वेश्चन हम नहीं में देता है और आंसर क्या हम पॉजिटिव में देते हैं। हमें CTET में पहले क्वेश्चन समझना है कि क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है, नहीं में तो हमें आंसर भी नहीं में देना है। जैसे कि नहीं में पूछा है क्या प्रदर्शित नहीं करता है, इसको अकॉर्डिंग हम बात करते हैं कि यह विद्यार्थियों को एकांकित तथ्यों और प्रतिक्रिया को याद करने के योग्य बनाने के लिए नहीं करता है। इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा यहाँ पे थर्ड। और नहीं याद करने की बात क्यों करते हैं, याद जो हमारा जो वर्ड है वो नेगेटिवली दर्शाता है, ये क्या हमें रटन प्रणाली की तरफ जाता है। और एनसीएफ हमारा जो करिकुलम है वो हमारा वातावरण से जोड़ता है, पॉजिटिव की तरफ सक्रिय करता है, हमें हमें उसमें प्रोत्साहित करने की बात करता है, हमें रटन प्रणाली की तरफ नहीं ले जाता है। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हमारा हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, सीखने के सिद्धांत से संबंध है। फर्स्ट ऑप्शन है विकासवादी, सेकंड है व्यवहारवादी, फोर्थ है रचना सॉरी थर्ड है रचनावादी, फोर्थ है संज्ञानवादी। जैसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सीखने का सिद्धांत है जो कि जो कि पूर्ण रूप से केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि केवल है जो कि अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, तो वो किस प्रकार से है। क्वेश्चन में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसा क्वेश्चन पूछेगा वैसा ही हमें आंसर देना है। तो यहाँ के जो कि है व्यवहारवादी की बात कर रहा है, व्यवहारवादी की तरफ जा रहा है, जो कि अवलोकनीय, केवल अवलोकनीय व्यवहार होगा वो कि हमारा आधारित होगा, व्यवहारवादी होगा। तो आंसर is correct होगा हमारा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे जो भी स्टूडेंट CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षिका अपनी कक्षा के के प्रतिभाशाली बच्चों की योग्यताओं की उपलब्धि चाहती है, अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए उसे निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए। जैसे क्वेश्चन बोला गया है, ऑप्शन देखेंगे, तनाव से या तनाव को नियंत्रित करना सीखना, फर्स्ट ऑप्शन दिया है। सेकंड है विशेष ध्यान के लिए उन्हें उनके समकक्षों से अलग करना। थर्ड है उनकी सृजनात्मकता को समृद्ध करने के लिए उन्हें चुनौती देना। फोर्थ है गैर शैक्षणिक गतिविधियों में आनंद लेना सिखाना। तो जैसे कि हम क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक शिक्षिका है अपनी कक्षा में, उसी या उसकी कक्षा में प्रतिभाशाली बच्चे हैं, उनकी योग्यताओं को उपलब्ध कराना चाहती है या आगे बढ़ाना चाहती है, तो इस प्रकार से वो उद्देश्य प्राप्त करने के लिए किस प्रकार का कार्य नहीं करना चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन किया है। एक बार क्वेश्चन दोबारा देखेंगे, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में प्रतिभाशाली बच्चों की योग्यताओं की उपलब्धि चाहती है, अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए। तो नहीं करना चाहिए उसमें क्वेश्चन पूछा गया, तो आंसर भी हमें उसी के अकॉर्डिंग देना है। तो जो नहीं करना चाहिए, जो कि विशेष ध्यान के लिए उन्हें उनके समकक्षों से अलग करना, हमें कक्षा में प्रतिभाशाली बच्चों को क्लास से अलग नहीं करना है, हमें समावेशी कक्षा का निर्माण करना है, प्रत्येक बच्चों को सीखने के अवसर देने है, समान अवसर देने हैं, जिससे कि अपनी ऊर्जा का या सीखने के समान अवसर मिलेंगे तो बच्चा उससे क्या आगे बढ़ेगा और अच्छे से सीख पाएगा। आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट, सॉरी सेकंड आंसर हो जाएगा, मिस्टेक हो गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छोटे शिक्षार्थियों में विद्यार्थी निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है? क्वेश्चन नहीं है पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा पठन गति और प्रवाह में कठिनाई, सेकंड है शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई, थर्ड है सुसंगत वर्तनी में कठिनाई, फोर्थ है वर्ण एवं शब्द पहचानने में कठिनाई। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है जो छोटे विद्यार्थी होते हैं, शिक्षार्थी होते हैं, कौन सा लक्षण पठन कठिनाई में नहीं दर्शाता है? तो क्वेश्चन नहीं पूछा है तो आंसर भी हमें इसके अकॉर्डिंग नहीं में ही देना है। पठन गति और धारा प्रवाह में कठिनाई नहीं होती है, आंसर is correct होगा हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल को प्रेस करें जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चे के लिए सही नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है उन्हें कार्य करने में आनंद आता है, सेकंड है वे कार्य करते समय उच्च स्तर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, थर्ड है वे चुनौती भरे कार्यों को पसंद करते हैं, फोर्थ है वे हमेशा सफल होते हैं। तो जैसे कि क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है उसी प्रकार से है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जो कि आंतरिक रूप से बच्चों को अभिप्रेरित करने के लिए नहीं है, सही नहीं है, सही नहीं है, तो आंसर भी हमें पॉजिटिव नेगेटिव में ही देना है जब नहीं पूछा गया है तो। तो जैसे कि वे क्या करते हैं, वे हमेशा सफल होते हैं, आंसर इसका अकॉर्डिंग हमारा होना चाहिए वे हमेशा सफल होते हैं, ऐसा हमें नहीं सोचना चाहिए क्योंकि प्रत्येक बच्चे सीखने का तरीका अलग होता है, हमें ये धारणा नहीं करनी चाहिए कि वे हमेशा सफल होते हैं। इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्यार्थियों का आत्मनियमन की ओर संकेत करता है। फर्स्ट ऑप्शन है विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विभिन्न सॉरी विनिमय बनाना। सेकंड है विद्यार्थी निकाय द्वारा बनाए गए नियम विनिमय। थर्ड है स्व अनुशासन और नियंत्रण। फोर्थ है अपने सीखने का स्व पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता। जैसे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि विद्यार्थी हैं जो कि आत्मनियमन किस की ओर संकेत करते हैं या करता है। क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछा जा रहा है जो कि अपने सीखने का पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता। आंसर is correct हो जाएगा हमारा इसका अकॉर्डिंग फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है सीखना कुछ ऐसी चीज है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप गठित होती है। थर्ड है सॉरी सेकंड है व्यवहार पर अध्ययन सीखना है। थर्ड है अनअधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है। फोर्थ है सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि किस कथन में सीखने के लक्षण को रूपांतरित में नहीं माना जा सकता, नहीं माना जा सकता। आंसर नेगेटिव में पूछा गया तो क्वेश्चन भी हमें आंसर सॉरी क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया तो आंसर भी हमें नेगेटिव में देना है। इस प्रकार से CTET में बहुत होता है, कृपया करके क्वेश्चन एक बार सही से समझें तभी आप आंसर दे पाएंगे करेक्ट और सही। तो नहीं में पूछा गया तो नहीं ही आंसर देंगे। तो जैसे कि यहाँ पे बोला गया है कि नहीं माना जा सकता, तो आंसर इसका अकॉर्डिंग होगा हमारा आंसर है यहाँ पे हमारा सेकंड। अब सेकंड क्यों है इसका थोड़ा सा देखेंगे यहाँ पे व्यवहार का अध्ययन सीखना। देखो जैसे कि यहाँ पे व्यवहार का अध्ययन सीखना नहीं होता है, बल्कि व्यवहार में परिवर्तन सीखने का लक्षण माना जाता है। क्योंकि हम जब सीखते हैं तो हमारे व्यवहार में क्या परिवर्तन हो रहा है, बदलाव होता है, न कि व्यवहार का अध्ययन सीखना होता है। इसके अकॉर्डिंग आंसर is correct हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धांत के रूप में रचनावाद। सेकंड है दुनिया के विषय में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में विद्यार्थी की भूमिका पर बल देता है। सेकंड है सूचना को याद करने और पुनः स्मरण द्वारा जांच करने पर बल देता है। सेकंड है शिक्षक की प्रभुत्वशाली भूमिका पर बल देता है। थर्ड है अनुकरण की भूमिका पर केंद्रित होता है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है जो सिद्धांत के रूप में रचनावाद पूछा गया है। तो जैसे कि यहाँ पे रचनावाद के बारे में बात करते हैं कि दुनिया के विषय में अपनी या अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षार्थी की भूमिका पर बल देता है, उसी को हम रचनावाद सिद्धांत कहते हैं। तो आंसर is correct होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रचनात्मक शिक्षार्थी वह है जो फर्स्ट ऑप्शन है बहुत बुद्धिमान है, सेकंड है परीक्षा में हर बार अच्छे अंक प्राप्त करने की योग्य है, सेकंड है पार्श्व या लेटरल चिंतन में चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है, फोर्थ है ड्राइंग और पेंटिंग में बहुत विलक्षण है। तो यहाँ पे रचनात्मक विद्यार्थी पूछा गया, रचनात्मक विद्यार्थी कौन सा है या क्या है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं रचनात्मक जो विद्यार्थी की बात आएगी, तो जैसे कि यहाँ पे जो रचनात्मक विद्यार्थी होते हैं वो अपने चिंतन लेटरल समस्या समाधान में या लेटरल चीजों में या क्रिएटिविटी करने में अच्छे होते हैं। तो आंसर इसके अकॉर्डिंग हमारा हो जाएगा थर्ड, पार्श्व या लेटरल चिंतन समस्या समाधान में अच्छा होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलते रहेंगे। क्वेश्चन देखते हैं, अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से का हिस्सा है। फर्स्ट ऑप्शन है बौद्धिक विकास, सेकंड है शारीरिक विकास, थर्ड है सामाजिक विकास, फोर्थ है संवेगात्मक विकास। तो यहाँ पे अवधारणाओं के बारे में पूछा गया, अवधारणाओं का जो विकास है मुख्य रूप से हिस्सा किसका है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे कि अवधारणाओं की बात करेंगे कि अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से जो कि होता है बौद्धिक विकास का हिस्सा है। यह समाज में रहते हुए उसके साथ तारतम्य बैठाना होता है, जबकि समाज विकास का हिस्सा है। व्यक्ति का हंसना, रोना आदि क्रियाएं प्रतिक्रिया संवेदनात्मक विकास का हिस्सा है। तो आंसर है करेक्ट हुआ हमारा का बौद्धिक विकास फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से में भिन्न होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है विकास की दर, सेकंड है विकास क्रम, थर्ड है विकास की सामान्य क्षमता, फोर्थ है वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों। जैसे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत, व्यक्तिगत जो विद्यार्थी होते हैं वो एक दूसरे में भिन्न होते हैं, किस प्रकार से भिन्न होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, विकास की दर में भिन्न होते हैं, क्योंकि प्रत्येक बच्चे की जो विकास की दर होती है वो अलग-अलग प्रकार से होती है। तो यहाँ पर आंसर करेक्ट हुआ हमारे यहाँ पे फर्स्ट, विकास की दर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों के साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, थोड़ा ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण पूर्व आवश्यकता है। यह कथन, कथन देखेंगे यहाँ पे थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा, धुंधला, कोई नहीं, एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। फर्स्ट है गलत हो सकता है, क्योंकि विकास नितांत व्यक्तिगत मामला है। सेकंड है सही है क्योंकि विकास क्रम में शारीरिक विकास सबसे पहले स्थान पर आता है। थर्ड है सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित है। फोर्थ है गलत है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों को भी सॉरी अन्य पक्षों को भी प्रकार से भी प्रभावित नहीं करता। इस प्रकार से ऑप्शन दिए गए। तो क्वेश्चन एक बार देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए, यहाँ पे बोला है सुनिश्चित करने के लिए स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। तो यहाँ पे कथन पूछा है एक महत्वपूर्ण आवश्यकता क्या है। जैसे यहाँ पे बात करते हैं महत्वपूर्ण आवश्यकता की कि सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के अंतर संबंधित होता है। आंसर is correct होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है। सेकंड है निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है। तो यहाँ पे नहीं पूछा गया तो आंसर भी हमें नहीं में देखा देना है। फर्स्ट ऑप्शन है अनुक्रमिकता का, सेकंड है सामान्य से विशिष्ट, फोर्थ है प्रतिवर्ती, सॉरी थर्ड है ये, फोर्थ है निरंतरता। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मानव विकास है जो कि विशेष सिद्धांतों पर आधारित है और कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है। तो जैसे कि यहाँ पे नहीं में है, आंसर is correct होगा हमारा यहाँ पे प्रतिवर्ती, प्रतिवर्ती जो क्रिया है वो हमारा इसमें नहीं है विकास के सिद्धांत में। तो आंसर हमारा थर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे नोटिफिकेशन में आपको वीडियो मिलती रहेंगी। निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य है मैं निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। फर्स्ट ऑप्शन है विशेष विद्यालयों, सेकंड है मुक्त विद्यालयों, फोर्थ है ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन के विद्यालयों, सॉरी ये थर्ड है, फोर्थ है नियमित विद्यालयों। तो जैसे कि यहाँ पे निःशक्त बच्चों के बारे में बात की जा रही है, किसकी संकेत कक्षा या केंद्रीय की प्रयोजित में उद्देश्य योजना है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। तो निःशक्त जो बच्चों की शैक्षणिक योग्यता उपलब्ध अवसर कराने का अवसर होगा तो वो क्या होगा, क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जब बात करते हैं कि नियमित विद्यालय, नियमित विद्यालय इसे सबसे बेस्ट, क्योंकि यहाँ पे समावेशी शिक्षा का माहौल होगा, एनवायरनमेंट क्रिएट होगा, वहाँ पे प्रत्येक बच्चे को सीखने के समान अवसर मिलेंगे। आंसर the correct हमारे यहाँ पे नियमित विद्यालय फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं हाथ ही हाथ में।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के विषय में सही है? फर्स्ट ऑप्शन है सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और शिक्षार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो। सेकंड है सीखने के किसी भी चरण पर सीखना संवेगात्मक कारकों से प्रभावित नहीं होता है। थर्ड है सीखना मूल रूप से मानसिक क्रिया है। फोर्थ है बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां यह संकेत करती हैं या कराती हैं कि किसी तरह का सीखना या सीखना नहीं हुआ। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है कौन सा कथन है जो कि सीखने के विषय में सही है, सही कथन पूछा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं कि सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और विद्यार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो, तो वही सीखना कहलाता है। तो आंसर is correct होगा यहाँ पे फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन का कौन सा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षार्थियों की उपलब्धि को मापना। सेकंड है यह निर्णय लेना कि क्या विद्यार्थी को अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जाना चाहिए। थर्ड है सीखने में होने वाली कमियों का निदान और उपचार करना चाहिए। फोर्थ है विद्यार्थियों की त्रुटियां निकालना और उनकी उपलब्धि मापना। तो यहाँ पे मूल्यांकन का उद्देश्य पूछा गया है, मूल्यांकन का जो मूल्यांकन का कौन सा उद्देश्य होना चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे कि हम बात करते हैं कि सीखने में होने वाली कमियों का निदान करना और उनका उपचार करना होना चाहिए। तो आंसर is correct होगा हमारे यहाँ पे थर्ड, क्योंकि यहाँ पर हमें जो बच्चे सीख रहे हैं किस प्रकार से वो सीख रहे हैं या किस प्रकार से नहीं सीख पा रहे हैं, तो उनका निदान करेंगे, उनकी जानकारी प्राप्त करेंगे और उनका उपचार करेंगे, बच्चे किस प्रकार से सीख सकते हैं या क्लास में उस प्रकार की शिक्षण विधियों का प्रयोग करेंगे। इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन है नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को समर्थ बनाता है। सेकंड है पूर्व पाठों को दोहराने का यह एक प्रभावी तरीका है। सेकंड है यह विद्यार्थियों शिक्षार्थियों की स्मृति को बढ़ाता है जिससे सीखना सुदृढ़ होता है। फोर्थ है यह किसी भी कक्षा अनुदेशन के लिए एक सुविधाजनक शुरुआत है। जैसे क्वेश्चन पूछा रहा है कि जो शिक्षार्थी सीख चुके हैं उनकी पुनरावृत्ति के लिए प्रत्यास्मरण प्रत्यास्मरण शिक्षार्थी की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि क्योंकि जो विद्यार्थी सीख चुके हैं उनकी प्रत्यास्मरण क्या क्या महत्वपूर्ण होगा, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। जैसे कि अभी बात करते हैं नई जानकारी से पूर्व पुरानी जानकारी या पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को समर्थ बनाता है। इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट। दोस्तों सेशन हमारा यही समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।